हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है सामल और आपको मेरा यूट्यूब चैनल Technical Samal में स्वागत है। आज जो टॉपिक लेके आए हैं वो टॉपिक BAR BENDING MACHINE का बारे में है, जो कि BAR BENDING MACHINE रहता है। अगर कोई कारण का वजह से आप उसको उल्टा घुमाना चाहते हो तो क्या करते हैं, सिंपली फेज चेंज करते हैं। तो दोस्तों फेज चेंज करने के बाद में BAR BENDING MACHINE में आपका जो BAR BENDING MACHINE रहता है उसका अंदर में फेज चेंज अगर कर दिए आप, फिर भी वो आपका मशीन जो है वो रिवर्स नहीं घूमता है। तो उसका कारण है, वो कारण को जानने के लिए आप ये video को पूरा देखिए। अगर दोस्तों आप इलेक्ट्रिकल का video के साथ जुड़े रहना चाहते हो तो TECHNICAL SAMAL YouTube channel को subscribe kijiye, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए, जैसा कि मैं पहले video डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं BAR BENDING MACHINE के पास में आपको लेके चलता हूं और फिर बताता हूं उसका अंदर में क्या चेंज करने के बाद में हमारा BAR BENDING MACHINE reverse घूमने लगता है।
देखिए आज जो टॉपिक है, हमारा मेन टॉपिक ये है कि जो BAR BENDING MACHINE रहता है वो BAR BENDING MACHINE को हम उल्टा दिशा में कैसे घुमाएं। देखिए दोस्तों, इस video me aap ko जानने को मिलेगा जो BAR BENDING MACHINE रहता है वो फेज चेंज करने बाद में उल्टा नहीं घूमता है। तो बिना स्किप करे video को पूरा देखिए, आपको समझ में आएगा उसका अंदर में क्या करने से हमारा जो मशीन उल्टा घूमता है। तो देखिए दोस्तों, देखिए मशीन को चलाने के लिए हम थ्री फेज पावर सप्लाई चालू कर दिए हैं। अभी फॉरवर्ड का पुश बटन प्रेस करते हैं, तो जैसा ही प्रेस किया अभी हमारा मशीन फॉरवर्ड घूमने लगा है और जैसा ही रिवर्स पुश बटन प्रेस किया हमारा जो मशीन है वो रिवर्स घूमने लगा है। देखिए ये जो रोटेशन है दोस्तों, ये रोटेशन को आप ध्यान में रखिए, जैसा कि हम अगर फेज चेंज करते हैं तो ये कौन सा रोटेशन में घूमेगा मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। देखिए ये BAR BENDING MACHINE का अंदर में ये 800 PSR है, जो कि Phase Sequence Relay है, सिंगल फेजिंग प्रिवेंटर है और इसका जगह में कोई कोई मशीन में VPR भी लगता है, जो कि वोल्टेज प्रोटेक्शन रिले होता है। इसका जो रोल है वो रोल बहुत महत्वपूर्ण होता है मशीन का अंदर में। चलिए दोस्तों अभी फेज चेंज करके मैं आपको बताता हूँ। देखिए हर किसी को पता होता है कि एक फेज को कांस्टेंट रख के दो फेज को आपस में चेंज कर देते तो हमारा जो थ्री फेज मोटर रहता है वो मोटर का रोटेशन चेंज हो जाता है। लेकिन BAR BENDING MACHINE में ऐसा नहीं होता है। प्रोटेक्शन के लिए हम VPR लगा के रखे हैं, PSR लगा के रखे हैं, सिंगल फेज प्रिवेंटर लगा के रखे हैं। तो अभी देखिए दोस्तों हम फेज चेंज किया है तो पावर सप्लाई ऑन किए। ऑन करने के बाद में हम अभी आपको जो वोल्टेज है इसका अंदर में कितना वोल्टेज आ रहा है अभी वोल्टेज मेजरमेंट करके क्लैम्प मीटर में दिखा देंगे। तो देखिए दोस्तों ये है हमारा PSR है, 800 PSR जो कि Phase Sequence Relay है, सिंगल फेजिंग प्रिवेंटर है। तो उसका जो रोल है बहुत महत्वपूर्ण है, तो अभी आपको समझ में आएगा। देखिए दोस्तों अभी पहले हम वोल्टेज चेक करके आपको बताता हूँ।
देख लीजिए जो वोल्टेज है थ्री फ़ेज़ लाइन का अभी चेक कर लेता हूँ। पहला वोल्टेज आ रहा है 430 और सेकंड आ रहा है 426 और थर्ड जो वोल्टेज है वोल्टेज आ रहा है 427। तो दोस्तों हमारा थ्री फेज बराबर आ रहा है, तो हमारा मशीन को ऑन नहीं करने देता है जो PSR है। तो देखिए दोस्तों, जो BAR BENDING MACHINE में जो इंडिकेशन है वो इंडिकेशन जानने लगता है हमारा पावर सप्लाई आया है, लेकिन कोई भी फॉरवर्ड और रिवर्स स्विच को प्रेस करने के बाद में हमारा जो मशीन है वो मशीन नहीं घूमता है, कुछ भी वर्किंग नहीं करता है उसका अंदर में। तो उसका जो रोल निभाता है वो 800 PSR निभाता है, जो कि VPR लगाया हो, सिंगल फेजिंग प्रिवेंटर लगा हो। तो दोस्तों इसका जो मतलब है आज का टॉपिक का, का ये साइड का अगर कोई भी पिन टूट जाता है, हम ये सेटअप के इस साइड में करते हैं तो कोई कंफ्यूज हो जाता है फेज चेंज करके, तो हमारा जो मशीन है फेज चेंज करने के बाद में उल्टा नहीं घूमता है। तो इसके लिए ये टॉपिक आज है, हम फेज चेंज करने के बाद में उल्टा नहीं घूमता तो क्या करने के बाद में हमारा मशीन उल्टा घूमने लगेगा। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा थ्री फेज सप्लाई है। Three phase supply R Y B 415 volt ऐसा सप्लाई देने के बाद में हमारा जो BAR BENDING MACHINE है वो BAR BENDING MACHINE फॉरवर्ड घूमता था। तो अभी रिवर्स घुमाने के लिए क्या करना पड़ेगा, रिवर्स घुमाने के लिए हमको एक फेज चेंज करना पड़ेगा आपस में। तो देखिए दोस्तों, रिवर्स के लिए क्या है, आर देंगे, वाई देंगे, बी देंगे, लेकिन थोड़ा चेंज करेंगे आर बी वाई। तो ये सप्लाई देने के बाद में हमारे 415 वोल्ट भी आने के बाद में मशीन का अंदर में हमारा मशीन चालू नहीं हो रहा है। तो जो 800 PSR है उसका रोल बहुत महत्वपूर्ण है, मैं आपको बताया था, उसका ऊपर में मैं एक डिटेल में वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उधर जाके डायरेक्ट देख सकते हैं दोस्तों। तो देखिए सेफ्टी के लिए मशीन का जो हमारा BAR BENDING MACHINE होता है उसका सेफ्टी के लिए हम अंदर में लगाते हैं 800 PSR, जो कि Phase Sequence Relay होता है, सिंगल फेजिंग प्रिवेंटर भी उसको बोलते हैं, और कोई कोई मशीन में VPR भी लगता है जो कि वोल्टेज प्रोटेक्शन रिले होता है। तो देखिए दोस्तों, अभी मैं ड्रा करके आपको दिखाता हूँ। तो उसमें वीडियो में आप देखे होंगे पिछले वीडियो में एल वन, एल टू और एल थ्री रहता है, जो कि आर वाई बी सप्लाई हम देते हैं। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि हम आर वाई बी सप्लाई देते हैं वो फेज सीक्वेंस में रहता है, ये हमारा जो PSR है वो ऑन हो जाता है। ऑन होने के बाद में हमारा जो कंट्रोलिंग सिस्टम रहता है उसका अंदर में वो कंट्रोल सिस्टम फंक्शन होने लगता है। जैसा कि हम आर बी वाई सप्लाई देते हैं तो हमारा जो फेज सीक्वेंस बिगड़ जाता है। फेज सीक्वेंस बिगड़ जाएगा तो हमारा जो PSR है वो ऑन नहीं लेता है, ऑन नहीं लेता है तो हमारा जो कंट्रोलिंग सिस्टम है वो काम नहीं करता है। तो इसमें आपको समझना पड़ेगा, जैसा कि हम इधर आर वाई बी सप्लाई दिए वो ऑन हुआ तो नहीं हुआ। अब फेज मेन फेज चेंज करने के बाद में हम क्या करना पड़ेगा, आर को आर रखेंगे और वाई और बी को चेंज कर देंगे आपस में। इस जो PSR में जो कनेक्शन लगा होगा पावर सप्लाई का, वो दोनों को चेंज कर देंगे, तभी हमारा जो ये PSR ऑन लेगा, ऑन लेगा तो हमारा जो कंट्रोल सिस्टम वो ऑन होगा। देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ जो 800 PSR है, इसका ऊपर में मैं पहले पिछले बार वीडियो बना चुका हूँ डिटेल में, आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको।
तो देखिए ये जो है BAR BENDING MACHINE में लगा हुआ है सेफ्टी पर्पज़ के लिए। तो उसमें हम क्या करेंगे, ऊपर में आपको भी देखा होगा लिखा है L one L two L three लिखा हुआ है। तो जो एल वन कांस्टेंट रहेगा, एल टू एल थ्री हम चेंज कर देंगे। देखिए दोस्तों ये है हमारा eight hundred P S R है, मशीन का अंदर में लगा हुआ है। तो उसका जो आपस में दो तार है, जो फेज सप्लाई इसको आ रहा है, जो थ्री फेज आ रहा है, देखिए एल टू का एल थ्री का हम आपस में बदल देंगे। देखिए एल टू जगह में एल थ्री का सप्लाई दे देंगे और एल थ्री जगह में एल टू का पावर सप्लाई दे देंगे। अभी पावर सप्लाई चालू करते हैं। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर नया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कीजिए। जैसा कि मैं पहले video डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। देखिए दोस्तों अभी पावर सप्लाई हम चालू करते हैं। देखिए ध्यान से, अभी पावर सप्लाई चालू हो गया है। हमारा जो PSR है वो PSR ऑन हो गया, रेड लाइट है कि इंडिकेशन जल रहा है। तो हमारा कंट्रोल सिस्टम ऑन हो गया, हमारा जो अंदर में जो फंक्शन है वो सब काम करने लगा। तो अभी हम रोटेशन आपको बताया था कैसा चल रहा था मशीन, अब फेज चेंज किया है, उसके बाद में PSR का कनेक्शन चेंज कर किया है। तो देखिए दोस्तों अभी रिवर्स घूमने लगा है। तो हमारा जो कनेक्शन चेंज करने के बाद में नहीं घूम रहा था, अभी ये घूमने लगा है। तो thank you for watching दोस्तों।